Welcome to all of you in Bright Avishkar. This is Rakesh Kumar from Bright Avishkar. और डियर फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम DETERMINERS क्या होते हैं, किस तरीके से हम इसका English के अंदर यूज़ करते हैं, वो सभी कंसेप्ट को क्लियर करने वाले हैं जो DETERMINERS के हिसाब से English ग्रामर के अंदर या English के अंदर यूज़ होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि व्हाट इज DETERMINERS, यानी DETERMINERS होता क्या है, इसका मतलब क्या है, कहाँ कहाँ हम इसको यूज़ करते हैं और इसकी कितनी TYPES होती हैं। सबसे पहले चलो without delay let's get started और टुडेज टॉपिक DETERMINERS। DETERMINERS क्या होता है, सबसे पहले एक आपको ब्रीफ कंसेप्ट दे दूं, एक प्रैक्टिकल कंसेप्ट दे दूं कि जो एडजेक्टिव होता है वो इसका एक पार्ट होता है, एडजेक्टिव का एक पार्ट होता है। DETERMINERS जो होता है एडजेक्टिव का एक हिस्सा है, यानी ये पार्ट ऑफ एडजेक्टिव्स को हम DETERMINERS कहते हैं। इसके कभी भी हम इसको चेंज नहीं कर सकते। अब कैसे, जिस तरीके से हम एडजेक्टिव को चेंज कर सकते हैं पॉजिटिव डिग्री के अंदर, कंपैरेटिव डिग्री के अंदर, सुपरलेटिव डिग्री के अंदर, लेकिन हम DETERMINERS जो होते हैं उनको कभी भी चेंज नहीं कर सकते, वो डिट्टो रहते हैं, जैसे हैं वैसे ही रहते हैं। उसके बाद अब DETERMINERS को सही से समझेंगे। DETERMINERS हमेशा नाउन से पहले ही यूज में आते हैं, ये बात याद रखें। यानी ये किस लिए यूज होते हैं, यानी नाउन को वो क्लैरिफाई करते हैं, इंट्रोड्यूस करते हैं नाउन को, यानी जो नाउन उसके अंदर यूज होता है उसको हम क्या करते हैं, इस DETERMINERS की हेल्प से इंट्रोड्यूस करवाते हैं, यानी इंट्रोड्यूस करते हैं हम उस नाउन को। तो इस तरीके से ये DETERMINERS का ये मतलब होता है। एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे माई पेन, मेरा पेन, यहाँ पे माई क्या है, एक DETERMINERS की हैसियत से, ये पॉजिटिव DETERMINERS होता है, इसको हम यूज करते हैं। ए चेयर, यानी यहाँ पे आर्टिकल DETERMINERS जो होता है वो यूज हो रहा है। सम वाटर, यहाँ पे क्वांटिफायर या क्वांटिटेटिव DETERMINERS यूज हो रहा है। तो DETERMINERS का एक दूसरा भी यूज होता है कि कभी भी ये क्वांटिटी के बारे में हमें बताता है, जो भी लिटिल हो गया, फ्यू हो गया, होल हो गया, वो सभी क्या है, DETERMINERS हैं। और एक दूसरी बात आप याद रखें कि कभी भी DETERMINERS नाउन के बाद यूज नहीं होता, हमेशा जो DETERMINERS होते हैं ये यूनिवर्सल लॉ है कि DETERMINERS हमेशा नाउन से पहले ही यूज होते हैं। और एडजेक्टिव की अगर बात करें आप, तो एडजेक्टिव हम नाउन के पहले भी, नाउन के बाद में भी, या किसी भी वर्ड के साथ हम यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम यूज करते हैं। लेकिन अगर एडजेक्टिव की बात करें, एडजेक्टिव कभी भी DETERMINERS से पहले नहीं आता है, पहले DETERMINERS आता है, उसके बाद ही हम एडजेक्टिव का यूज करते हैं। अब देखते हैं कि DETERMINERS की कितनी TYPES होती हैं और किस तरीके से उनको हम ब्रीफली वे से हम एक्सप्लेन करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे और किस तरीके से हम इनको समझ सकते हैं। सबसे पहले आपको बता दूं कि 4 TYPES OF DETERMINERS होते हैं। फर्स्ट होता है आर्टिकल्स, जिसके अंदर हम ए, एंड और द का यूज करते हैं। उसके बाद डिमॉन्स्ट्रेटिव होते हैं, जिसके अंदर हम दिस, दैट, दोज, दीज का यूज करते हैं। उसके बाद पॉजेसिव होता है, जिसके अंदर my, your, his, her, its, their, our का यूज करते हैं। उसके बाद क्वांटिटी होता है, या इसको हम दूसरे नाम से कह सकते हैं क्वांटिफायर्स। इसको हम क्या कहते हैं, क्वांटिफायर्स, जिसके अंदर हमें क्वांटिटी के बारे में बताना होता है, much, little, some, any, few, enough, all, whole. तो ये सभी क्या होती हैं, DETERMINERS की TYPES होती। आर्टिकल्स, डिमॉन्स्ट्रेटिव, पॉजेसिव, क्वांटिटेटिव, और इस तरीके से हम इनको एक एक करके सही से जानेंगे। बिल्कुल आपको सही तरीके से आपका आज का जो कंसेप्ट है determiners का नहीं भूलेंगे और अच्छे तरीके से आपका क्लियर होगा। सबसे पहले हम देखते हैं आर्टिकल्स। अब आर्टिकल्स को देखने से पहले हमें पता है कि आर्टिकल्स होता क्या है, जिसके साथ ए एंड द क्या है, ये सभी आर्टिकल्स हैं। और ये हमेशा किसको डिटरमाइन करता है, जो स्पीकर होता है, जिसको हम रेफर कर रहे हैं उसको ही डिटरमाइन करता है। मीन जो नाउन जो स्पीकर को रेफर करता है उसी को हम डिटरमाइन करते हैं। अब ए और एन जो होता है वो क्या होता है, इंडेफिनेट आर्टिकल्स होते हैं। ये जनरल वर्जन होते हैं किसके, नाउन के जनरल वर्जन होते हैं। जैसे एन एप्पल, एप्पल क्या आ गया नाउन, एन इसके ऊपर लगा के हम इसको जनरल वर्जन में कन्वर्ट कर सकते हैं, मीन्स एक रियल वर्जन में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। और उसके बाद द किसके लिए यूज होता है, डेफिनेट आर्टिकल्स के लिए यूज होता है, ये आप सभी जानते हैं। यानी इसके अंदर एक पार्टिकुलर वर्जन ऑफ नाउन होता है, यानी एक स्पेसिफिक एक खास वर्जन होता है, जिसमें हम जैसे बोलते हैं द कंट्री, द माउंटेन्स, इस तरीके से हमेशा हम स्पेसिफिक वर्जन के लिए ही द जो होता है डेफिनेट आर्टिकल्स होता है उसका यूज करते हैं। उसके बाद अगर एग्जाम्पल्स को देखें तो एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे। A cat is a good pet, mean जो एक बिल्ली है, एक पालतू सही जा-, गुड अच्छा जानवर है। अब गुड क्या है, एडजेक्टिव है। मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया था कि गुड से पहले हमेशा किसका यूज होता है, determiners का यूज होता है, लेकिन हम एडजेक्टिव को determiner से पहले यूज नहीं कर सकते। तो ये एग्जाम्पल आपको क्लियर कर रही है। उसके बाद an ostrich would beat a chicken in a race, जो ऑस्ट्रिच होगा, शतरमुर्ग होगा, वो क्या कर देगा, मुर्गे को रेस के अंदर हरा देगा। तो यहाँ पे क्या है, ए और एन, एन क्या है, इंडेफिनेट आर्टिकल है, और ए यहाँ पे क्या यूज हो रहा है, चिकन एक नाउन है, ए का यूज हो रहा है किस हिसाब से हो रहा है, एक determiners के हिसाब से हो रहा है। उसके बाद द का यूज देखते हैं डेफिनेट आर्टिकल के हिसाब से। The Bhagavad Gita is one of the holy books of Hinduism. Mean जो हिंदू हैं, जो सब जितने भी हिंदू के जो भगवत गीता है उनकी वो एक पवित्र किताब है। सभी हिंदुओं की जो भगवत गीता है वो एक पवित्र किताब है। तो इस तरीके से आप आर्टिकल का यूज कर सकते हैं और आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं कि डिमॉन्स्ट्रेटिव या डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस क्या होते हैं, किस तरीके से इनका यूज करते हैं। जैसे डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस बताने के लिए, जैसे दिस, दैट, दोज, दीज, ये क्या होते हैं, डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस होते हैं। अब ये हमेशा क्या यूज होते हैं, determiners के हिसाब से ही हम इनको यूज करते हैं। अब उसके बाद ये किस लिए यूज होते हैं, मीन ये क्या करते हैं, किसी पॉइंट को एक समथिंग जो पॉइंट एक खास है उसको स्पेसिफिक सेंटेंस के अंदर लाने के लिए या बोलने के लिए हम इसको यूज करते हैं। जैसे they are use to point something specific within a sentence. एक सेंटेंस के अंदर कोई स्पेसिफिक चीज हो, किसी की क्वांटिटी बता रहे हो, किसी को डिमॉन्स्ट्रेट कर रहे हो, जैसे that movie, that theatre, those girls. तो इस तरीके से हम स्पेसिफिक एक स्पेसिफिकेशन बता रहे हैं, तो उसके लिए आप डिमॉन्स्ट्रेटिव determiners का या डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस का यूज करें।
ये फोकस किस पे करते हैं, एक अटेंशन देते हैं, they focus attention on the noun that they are replacing. जिस रिप्लेस को, जिस नॉन को वो रिप्लेस कर रहे हैं उसके ऊपर ही ज़्यादा से ज़्यादा ये क्या करते हैं, फोकस करते हैं। अब एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे और आप हर एक दो एग्जाम्पल देखोगे हर एक इसके अंदर। जैसे I want to go to that theatre, मैं उस थिएटर में जाना चाहता हूँ, तो दैट यहाँ पे क्या है, डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस है, यानी इसके बारे में आप क्या बता रहे हैं, एक सही से इसको बता रहा है, एक स्पेसिफिक वे से बता रहा है, यानी वो एक पार्टिकुलर बता रहा है। उसके बाद she wanted those girls to go away, यानी वो लड़की ये चाहती थी कि वो लड़कियाँ उससे दूर हो जाए। दोज, यहाँ पे भी हम क्या बताते हैं, स्पेसिफिक, स्पेसिफिकेशन बताते हैं विद इन ए सेंटेंस के अंदर। तो इस तरीके से हम डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस का या डिमॉन्स्ट्रेटिव DETERMINERS का यूज़ करते हैं। अब थर्ड देखते हैं पॉजेसिव प्रोनाउन या पॉजेसिव DETERMINERS भी इसको हम कहते हैं। जैसे my, your, his, her, its, their, our, ये सभी पॉजेसिव प्रोनाउन कहलाते हैं। अब ये वर्ड कब यूज होते हैं, जब किसी को ऑनरशिप बताना हो, यानी मालिक का हक बताना, यानी ऑनरशिप के लिए हम किसका यूज करते हैं, पॉजेसिव प्रोनाउन का यूज करते हैं। जैसे माई पेन, ये पॉजेसिव है, your पेन पॉजेसिव है, हिज बाइक पॉजेसिव है, हर नेकलेस पॉजेसिव है, इट्स, uh, टेबल, तो ये पॉजेसिव है। तो इस तरीके से हम इन सभी का पॉजेसिव प्रोनाउन के अंदर यूज करते हैं जो कभी भी ऑनरशिप के बारे में बताते हैं। एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे। वेयर इज योर बाइक, योर क्या है, पॉजेसिव प्रोनाउन है। इट्स ओवर रेस्टोरेंट, ये हमारा रेस्टोरेंट है। रेस्टोरेंट की स्पेलिंग आप सही से देख लें, यहाँ पर स्पेलिंग की मिस्टेक है, आई होप कि आप इसको क्लैरिफाई कर देंगे। अब देखते हैं क्वांटिटेटिव, यानी हमारा जो फोर्थ है वो क्वांटिटेटिव है, इसका यूज हम किस तरीके से करते हैं। जो फोर्थ है हमारा, जैसे much, little, some, any, few या इनफ, ऑल, होल, ये सभी क्या होते हैं, क्वांटिटेटिव DETERMINERS होते हैं। ये हमेशा क्या इंडिकेट करते हैं कि कितना ज़्यादा, हाउ मच या हाउ लिटिल, कितना कम, जो नाउन होता है वो डिस्कस होता है, यानी उसके अंदर हम यूज़ करें। जैसे आप बोलोगे she took some book of mine, उसने मेरी कुछ किताबें ली। सम क्या है, क्वांटिटेटिव DETERMINERS के अंदर आता है, हमने ऊपर भी देखा। उसके बाद they have few apples in their refrigerator, उन लोगों के जो फ्रिज है, रेफ्रिजरेटर है, उनके अंदर उसके एप्पल्स है। फ्यू, फ्यू मीन्स कम, हम ऐसे भी बोल सकते हैं we went there and there were few people, है ना। I have much knowledge, I have much money, a little means बोलेंगे give me a little means idea, इस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से दिस इज इनफ, बहुत हुआ। तो यहाँ पे हम क्वांटिटी के बारे में बता रहे हैं, क्वांटिफायर्स भी हम इसको कहते हैं। आई होप डियर फ्रेंड्स कि आपको सभी DETERMINERS की सही से समझ में आ गई होगी। और व्हाट इज DETERMINERS, DETERMINERS की कितनी टाइप होती हैं, एग्जाम्पल के हिसाब से भी हमने इसको समझने की कोशिश की। आई होप कि ये सब कुछ आपको सही से समझ में आ गया होगा। Please let me know in comment box कि आप सभी को सही से समझ में आया and how was your this topic, किस तरीके से आपके लिए यूजफुल रहा, क्या आपने इससे पहले इस टॉपिक को कभी पढ़ा था स्कूल के अंदर। प्लीज़ ये मुझे आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताएं। Thank you very much, have a nice time, see you in next video.